तो चलो ये वाले क्वेश्चन देखो मेरे प्यारे बच्चों कि इसमें क्या कहा जा रहा है कि ये parallel beam of monochromatic light है जिसकी wavelength लैम्डा 5000 यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। अरे भैया वाइट में वाइट कैसे दिखेगा, तो यहाँ से 5000 लैम्डा का हमने लाइट रे डाल दिया नॉर्मली, यानी नैरो स्लिट जिसकी विड्थ यहाँ पे दिया हुआ है। Light focus by convex lens place in a focal plane, the first minima will be form for angle of diffraction, angle of diffraction will be equal to, तो फर्स्ट मिनिमा जहाँ पर बनेगा तो एंगल ऑफ diffraction हमें निकालना है। तो अब देखो थोड़ा सा इसमें क्वेश्चन को समझो, तो मैं ट्राई करता हूँ तुम्हें अच्छे से फील दिलाने का। तो यहाँ से आगे एक सिंगल स्लिट है ये वाली चीज़। अब यहाँ से तुम देखोगे कि यहाँ पे मैंने स्क्रीन रख दिया और यहाँ पे मान लो पॉइंट पी पे फर्स्ट मिनिमा बना होगा, यहाँ लेंस वेंस तामझाम लगा दो जो भी लगाना है। तो यहाँ से जो रेज जो बीम आएगी वो यहाँ पे ऐसे कुछ फोकस हो जाएगी, तो ऐसा कुछ सीधा नहीं बना, कन्वर्ज हो जाएगी। तो angle of diffraction first minimum, मतलब ये वाली जो एंगल थी, याद करो ये एंगल थीटा, ठीक ना, इस थीटा और ए में एक रिलेशन था जो कि हम लोग डिराइव किए थे, निकाले थे। तो इस ये जो फर्स्ट रे और जो सेकेंड रे है उनमें पाथ डिफरेंस डेल्टा एक्स, जो पाथ डिफरेंस है, आई होप कि आपको वो पता होगा, path difference delta x d sine theta d, और यहाँ पर मैं ए लिया हूँ तो a sine theta is even odd multi even multiple of lambda by two, या इसको एन लैम्डा भी लिखा जाता है। तो delta x is equal to a sine theta n lambda, ठीक है। ये मिनिमा का कंडीशन है, मिनिमा का जनरल जो कंडीशन है वो है। अब फर्स्ट मिनिमा है तो n is equal to one है, तो n is equal to one के लिए अगर मैं फर्स्ट मिनिमा यहाँ से लगाता हूँ तो फर्स्ट मिनिमा यहाँ से जो path difference delta x equal to यहाँ से sine theta angle of diffraction d की जो वैल्यू आ जाएगी वो लैम्डा अपान ए आ जाएगी। बस यही थीटा पूछ रहा है तो लैम्डा ए अपान ए निकालो, यहाँ से लैम्डा की वैल्यू डाल दो। लैम्डा यहाँ कितना 5000 एंगस्ट्रॉन, और यहाँ से जो ए है वो पॉइंट जीरो जीरो वन मिलीमीटर है, तो टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, और ये एंगस्ट्रॉन है तो टेन की पावर माइनस टेन से मल्टीप्लाई कर दो, यही एंगल बता देगा। इसको सॉल्व कर लो, तो ये इसको सॉल्व करोगे तो एक काम करते हैं यहाँ पे आ, ये फाइव और इंटू टेन की पावर माइनस यहाँ से माइनस सेवन बचा, और ये टेन की पावर थ्री ऊपर गया और नीचे पॉइंट वन जीरो जीरो वन को यहीं पे रहने दो, तो फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर ऊपर हुआ और यहाँ से पॉइंट जीरो जीरो वन को यहीं पे रहने दो, तो ये आ जाएगा फाइव और इसको नीचे लाओगे तो पॉइंट जीरो जीरो वन और टेन की पावर फोर, ठीक ना, ये पॉइंट जीरो जीरो वन तीन ज़ीरो था। तो मल्टीप्लाई करोगे यहाँ तो फाइव अपान यहाँ से टेन आ जाएगा, फाइव अपान टेन मतलब वन बाई टू, तो थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी थर्टी डिग्री, क्योंकि साइन थीटा, अगर साइन थीटा की वैल्यू वन बाई टू है यहाँ से तो थीटा थर्टी डिग्री, मतलब सी ऑप्शन सही है। Thank you.